Hello friends, welcome to my YouTube channel vle join. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन और दिव्यांग पेंशन की आधार ई KYC कैसे कर सकते हैं। यदि आप यहां पर अपनी पेंशन में अपना मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं या आप अपनी पेंशन में आधार के अनुसार अपना नाम चेंज करना चाहते हैं, आज की इस वीडियो में बने रहिए बिल्कुल अंत तक। मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि आप वृद्धा पेंशन, दिव्यांग पेंशन और विधवा पेंशन में आधार की KYC कैसे कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर भी, नया मोबाइल नंबर भी कैसे चेंज कर सकते हैं। यदि आपको नहीं पता कि आपकी registration number क्या है तो, तो आज की इस वीडियो में बिल्कुल कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ कि आप यहाँ पर अपना registration number कैसे निकाल सकते हैं और यहाँ पर अपना नया पेंशन में मोबाइल नंबर कैसे जोड़ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर आने के बाद आप अपने लैपटॉप में गूगल क्रोम ओपन करेंगे। गूगल क्रोम ओपन हो जाने के बाद आप यहाँ सर्च में लिखेंगे S S P Y dot G O V dot in. Video के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उसका लिंक भी दे दूंगा, अगर आपको यहाँ पर ओपन नहीं हुआ तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके आप वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आप इंटर कर देंगे। आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। आप यहाँ old age pension S S P U P G O V dot in यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप एकीकृत सामाजिक पेंशन पोर्टल पे आ जाएंगे। आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। यहाँ पर आप जो सी भी पेंशन की KYC करना चाहते हैं, वृद्धा पेंशन, निराश्रित महिला पेंशन, दिव्यांग एवं कुष्ठ पेंशन, जिस पेंशन की आप KYC करना चाहते हैं उस पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से नया पेज ओपन होगा और आप यहाँ आवेदन लॉगिन करें पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर पंजीकृत आवेदनकर्ता लॉगिन इसके नीचे यहाँ सिलेक्ट पेंशन स्कीम पर आएंगे और यहाँ पर आप old age pension, विधवा पेंशन, दिव्यांग पेंशन, इसमें जिस पेंशन की आप KYC करना चाहते हैं उस पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप अपना registration number डालेंगे और यहाँ पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालेंगे जो आपके पेंशन में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, यदि आपके पास रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर नहीं है तो आप कैसे निकालेंगे। आप उसे यहाँ से, यदि आवेदक अपना registration number भूल गया है तो यहाँ क्लिक करें, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट नंबर डालकर और यहाँ पर री एंटर आप दोबारा बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे और यहाँ पर मोबाइल नंबर डालकर यह कैप्चा यहाँ पर डालकर सबमिट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो है इसकी आवेदन संख्या मिल जाएगी आपको। यदि आप ऐसे नहीं निकालना चाहते तो एक तरीका हो रहा है, मैं उससे भी आपको बताता हूँ। उसके बाद आप यहाँ क्लिक कर देंगे और आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। आप इसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और आपको यहाँ पर पेंशन सूची का ऑप्शन मिलेगा। इसके नीचे आप पेंशन सूची 2021-22 यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। आप इसे थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और आपका यहाँ पर जो भी जिला है वह जिला आप अपना यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। इसमें अपना जिला यहाँ पर चुन लेंगे, देखकर जहाँ आपका जिला है।
उसके बाद आपके सामने दोबारा कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। यदि आप ग्रामीण सेक्टर से है तो आप यहाँ पर अपना ब्लॉक चुनेंगे, यदि आप नगरीय सेक्टर से है तो आप यहाँ से अपना टाउन चुन लेंगे। मैं ग्रामीण सेक्टर से है तो मैं यहाँ पर अपना ब्लॉक चुनता हूँ। उसके बाद आपके ब्लॉक में जितने भी गांव है वह गांव आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगे। इसमें जो भी आपका गांव है आप अपने गांव पे यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके गांव में जितने मजरे पड़ते हैं वह आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। इसमें जो भी आपका गांव है और आपको उसके नीचे यहाँ पर कुल पेंशनर्स का ऑप्शन मिलेगा। आपको इस पर यहाँ पर जितनी पेंशन दिखाई दे रही है आपको उस पर क्लिक करना है नीचे। और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर registration number आ चुका है। इसके बाद आप जिसका registration number यहाँ से कॉपी करना चाहते हैं वह यहाँ से नोट कर लेंगे। नोट करने के बाद आप दोबारा यहाँ पर आएंगे और आप यहाँ पर सिलेक्ट पेंशन स्कीम पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपनी पेंशन सिलेक्ट कर लेंगे, दिव्यांग, विधवा, old age pension जो भी है आपकी। और यहाँ पर वह registration number कॉपी कर था जो भी वह पेस्ट कर देंगे और यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे जो आपके पेंशन में रजिस्टर्ड है। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, वह ओटीपी यहाँ पर फिल कर देंगे और यह कैप्चा फिल करके लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। यदि आपके पास वह मोबाइल नंबर नहीं है जो आपकी पेंशन में रजिस्टर्ड है और आप नया पेंशन में जो है रजिस्टर्ड नंबर करना चाहते हैं, मोबाइल नंबर नया रजिस्टर्ड करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर पहले से रजिस्टर्ड आवेदन जिन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन फरवरी 2021 से पहले किया है, अपना मोबाइल नंबर दर्ज करने के लिए यहाँ क्लिक करें तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ सिलेक्ट पेंशन स्कीम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी आपकी इनमें तीनों में पेंशन है, old age pension, विधवा पेंशन, दिव्यांग पेंशन, आप उस पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट डालेंगे और यहाँ पर नीचे अपना registration number डालेंगे जो आपने अभी वहाँ से कॉपी किया था और यहाँ पर अपना नया मोबाइल नंबर डालेंगे और सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, वह ओटीपी यहाँ पर फिल कर देंगे और यह कैप्चा फिल करने के बाद आप यहाँ पर नीचे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद पेंशन में आपका नया मोबाइल नंबर जो है वह रजिस्टर्ड हो जाएगा।
और आप यहाँ पंजीकृत आवेदनकर्ता लॉगिन पे आएंगे, उसके नीचे ही आप सिलेक्ट पेंशन स्कीम, इसके नीचे यहाँ पर आपकी ओल्ड एज, विधवा, दिव्यांग जो सी पेंशन है आप वह चुनेंगे यहाँ से। और यहाँ पर अपना registration number डालेंगे जो आपका registration number है और यहाँ पर अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल देंगे जो आपने अभी अपना पेंशन में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर किया है वह मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डाल देंगे। यहाँ सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद वह ओटीपी आप यहाँ पर फिल करेंगे और यह कैप्चा यहाँ पर फिल करने के बाद आप यहाँ लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। लॉगिन करे पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा।
यदि आपकी पेंशन में आपका नाम जो है आधार के अनुसार सही है तो कोई दिक्कत नहीं। यदि आपके आधार के अनुसार आपकी पेंशन में आपका नाम नहीं है तो आप यहाँ यदि आधार ऑथेंटिकेशन के लिए नाम या जेंडर में संशोधन करना चाहते हैं तो उसके नीचे आपको यहाँ पर यदि आप अपनी पेंशन में नाम चेंज करना चाहते हैं आधार के अनुसार तो यहाँ पर आप अपना नाम डाल देंगे जो आपके आधार कार्ड में है और यहाँ से आप जेंडर जो आपको चेंज करना है अगर सही है तो कोई नहीं। उसके बाद आप यहाँ सबमिट रिक्वेस्ट चेंज पे क्लिक कर देंगे। आपकी पेंशन में आधार के अनुसार नाम सही है तो आप यहाँ स्टेप थ्री पे क्लिक करेंगे। यदि सही नहीं है तो आप यहाँ से चेंज कर लीजिए। आप यहाँ application pending for Aadhaar verification आप यहाँ स्टेप थ्री पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने आपके फॉर्म की यहाँ पर सभी डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर आवेदन संख्या, यहाँ पर आपका जिला, रूरल एरिया निवासी, आप रूरल है नगरीय है, यहाँ पर तहसील, यहाँ पर ब्लॉक, ग्राम पंचायत जिस गांव से आप हो, और यहाँ पर आपके बैंक का नाम, आपकी बैंक की शाखा कहाँ पर है, और यहाँ पर I F S C code, यहाँ पर आपका खाता संख्या, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर और यहाँ पर आपकी जन्मतिथि। इसके बाद आप इसे थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और आप यहाँ आधार सत्यापन पे आ जाएंगे। आधार सत्यापन में आपको यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है, आप जो है अपने आधार का सत्यापन यहाँ पर तीन बार ही कर सकते हैं। यदि आपने यहाँ पर तीन से ज़्यादा बार गलती कर दी तो आपका आधार वेरिफिकेशन यहाँ पर पेंशन में नहीं होगा। आपको एक बात यहाँ पर ध्यान रखनी है, आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर बिल्कुल सही डालना है। यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, उसके बाद आप यह घोषणा पढ़ने के बाद आप यहाँ चेक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे और यह कैप्चा यहाँ फिल करने के बाद आप यहाँ क्लिक फॉर आधार ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा। आपको यहाँ एक नोटिफिकेशन देखने को मिलेगी, आपको यहाँ लिखा हुआ मिलेगा are you sure for Aadhaar demographic authentication. आप यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप फिर दोबारा यहाँ ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर राइट का निशान आ चुका है और यहाँ पर लिख रहा है आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल। उसके बाद आप यहाँ प्रोसीड फाइनल प्रिंट पे क्लिक करके इसका प्रिंट निकाल कर जो है आप पेंशन धारक को दे देंगे। इस, इस तरह आप वृद्धा, विधवा, दिव्यांग पेंशन में आधार ई KYC बड़े आसान तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।